हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। जितनी भी vacancy के नोटिफिकेशन जारी होते हैं, बिल्कुल आप लोगों को सूचना समय पर दी जाती है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड CBSE की तरफ से जो vacancy का नोटिफिकेशन, बिल्कुल नया नोटिफिकेशन जो जारी किया गया 29 फरवरी 2024 को PERMANENT VACANCY का, तो पिछला वीडियो आप देखिएगा, हाँ, जहां पर कोई भी स्नातक पास, कोई भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट apply कर सकते हैं। सैलरी लेवल 10 के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर रहने वाली है। इस वीडियो में भी जो है हम कुछ पोस्ट, जिनमें केवल पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी मांगी गई है कवर करेंगे। इसके साथ में और भी कई पोस्ट देखेंगे। सभी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। सैलरी काफी अच्छी आपकी रहेगी। PERMANENT VACANCY का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे समय से पहले जो है आवेदन करें। तो नोटिफिकेशन देखने के लिए पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बताया था, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड मुख्य वेबसाइट पर आप लोगों को जाना है। जैसे ही क्लिक आप करते हैं, यहाँ पर latest at the rate CBSE second number पर vacancy का नोटिफिकेशन आपको शॉर्ट नोटिस देखने को मिलेगा। उसके बाद डिटेल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। syllabus डाल दिया गया है और apply कैसे करना है तो इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। ठीक है, ये सारी चीजें मैं लास्ट वीडियो में भी आप लोगों को बता चुकी हूँ। अब देख लेते हैं कि जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें कोई भी पोस्ट ग्रेजुएट पास कैंडिडेट किसी भी सब्जेक्ट से, एनी डिसिप्लिन, एनी स्ट्रीम, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर apply कर पाएंगे। और कुछ नहीं मांगा है ना, परसेंटेज की 50 परसेंटेज होनी चाहिए, 55 परसेंटेज होनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। केवल पोस्ट ग्रेजुएशन आपका complete होना चाहिए। असिस्टेंट सेक्रेटरी स्किल एजुकेशन की vacancy है, ये भी जो है ग्रुप ए की vacancy है, लेवल 10 के अकॉर्डिंग यहाँ सैलरी रहेगी। उम्र यहाँ पर जनरल कैटेगरी की 30 ईयर है। ठीक है, पिछले वीडियो में जो हमने बात की थी जिसमें पोस्ट असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन की vacancy थी, जिसमें स्नातक पास कैंडिडेट apply कर सकते हैं, 35 ईयर यहाँ पर एज रखी गई। एकेडमिक में जो vacancy थी तो इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन साथ में बीएड और नेट या स्लेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। अगर आपने नेट स्लेट या बीएड नहीं किया हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएशन भी नहीं किया हुआ है, तो बिल्कुल असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए apply कर सकते हैं। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन complete किया हुआ है तो आप स्किल एजुकेशन के लिए apply कर सकते हैं। ये तीनों ही जो vacancy है ग्रुप ए की vacancy है और काफी अच्छी सैलरी PERMANENT पोस्ट है। स्किल एजुकेशन में दस वर्ष की छूट जो है वुमेन कैंडिडेट को रहेगी, जो कि मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। आयु सीमा में छूट जो है यहाँ पर S C S T category को पांच वर्ष की है, ओबीसी तीन साल की है, पीडब्ल्यूबीडी अनरिजर्व कैटेगरी में दस साल की है, ओबीसी के लिए तेरह साल की है, एससी एसटी के लिए पंद्रह साल की है। वहीं पर वुमेन कैंडिडेट के लिए काफी अच्छा है, दस वर्ष की छूट है, यानी चालीस वर्ष तक की कैंडिडेट जो है यहाँ पर apply कर सकती हैं इस पोस्ट के लिए। ठीक है, और क्वालिफिकेशन हमने देख ली है, उम्र देख ली है और सैलरी जो है वह भी आप लोगों को बता दी है। सैलरी के लिए सबसे ऊपर जो है आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर देखें ग्रुप ए की जितनी भी पोस्ट हैं सभी की जो है सैलरी लेवल टेन, पे लेवल टेन, ठीक है। अब देख लेते हैं दूसरी पोस्ट जिसमें क्वालिफिकेशन क्या कही गई है, असिस्टेंट सेक्रेटरी ट्रेनिंग। इसमें कहा है पोस्ट ग्रेजुएशन आपका complete होना चाहिए, साथ में बीएड भी होना चाहिए, नेट या स्लेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। तीस वर्ष जो है यहाँ उम्र है। अकाउंट्स ऑफिसर के लिए बैचलर डिग्री कहा गया है इसमें thirty five year. Junior engineer के लिए बीई या बीटेक डिग्री वाले। जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए आप देख सकते हैं मास्टर डिग्री आपकी जो है हिंदी में हो, साथ में इंग्लिश जो है आपने एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा होना चाहिए, ठीक है। और जो है इंग्लिश मीडियम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, हिंदी मीडियम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि मास्टर डिग्री अगर आपकी इंग्लिश में है और साथ में हिंदी आपने एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है और हिंदी मीडियम से आपने एग्जाम दिया है बैचलर डिग्री लेवल, तो आप जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसी का अपोजिट जो है आप यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देख सकते हैं। तीसरे ऑप्शन में जो है ये कह रहे हैं कि यहाँ पर जो है master degree of a recognise university in any subject, किसी भी सब्जेक्ट से किया है अदर देन हिंदी और English with Hindi medium and English as a compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट और as the medium of examination at the bachelor degree level, ठीक है। काफी ऑप्शन है इसमें। अकाउंटेंट की जो vacancy है तो इसमें बैचलर डिग्री आपका जो है होना चाहिए, आ, तो ये जो है कॉमर्स वाले कैंडिडेट के लिए है। साथ में जो है टाइपिंग स्पीड भी मांग रहे हैं पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और हिंदी, आ, हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट कंप्यूटर पर। जूनियर अकाउंटेंट की जो vacancy है जिसमें ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएँगे, आ, साथ में जो है अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज यानी कॉमर्स वाले कैंडिडेट के लिए ये vacancy है। टाइपिंग स्पीड भी इसमें मांग रहे हैं, इंग्लिश पैंतीस वर्ड पर, पर मिनट और हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट। और सत्ताईस साल जो है जूनियर अकाउंटेंट के लिए एज है, तीस साल अकाउंटेंट के लिए एज है, जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए तीस वर्ष है, जूनियर इंजीनियर के लिए बत्तीस साल है एज एंड अकाउंट्स ऑफिसर के लिए पैंतीस साल। और आयु सीमा में छूट जो कि आप लोगों को बता दी है। नेक्स्ट जो है एग्जामिनेशन फीस जो है ग्रुप ए के लिए किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे पंद्रह सौ रुपए फीस है, ग्रुप बी या सी के लिए अप्लाई करेंगे तो आठ सौ रुपए फीस है। बाकी S C S T, P W B D, ex serviceman, women, regular CBSE employees के लिए कोई फीस नहीं है, नील। एग्जाम के द्वारा ही जो है सिलेक्शन रहेगा और सभी का जो है अलग-अलग यहाँ पर पैटर्न दे दिया गया है कि आपका एग्जाम होगा और कुछ पोस्ट ऐसी हैं जहां पर इंटरव्यू रहेगा, ठीक है। अब देख लेते हैं सिलेक्शन जो है अब देख लेते हैं यहाँ पर कि जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएँगे तो किस लेवल तक जो है आप लोगों को पढ़ाई करनी है। तो असिस्टेंट सेक्रेटरी के लिए जो है ग्रुप ए एडमिनिस्ट्रेशन के लिए ग्रेजुएशन यहाँ पर लेवल रहेगा। अकेडमिक के लिए ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन रहेगा। स्किल एजुकेशन के लिए ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन रहेगा और ट्रेनिंग के लिए जो है रहेगा ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन। उसके बाद account officer group A graduation, junior engineer group B graduation, next junior translation officer group B post graduation, accountant group C graduation and junior accountant group C में सीनियर सेकेंडरी। तो ये जो है आप लोगों को यहाँ तक का जो है डिफिकल्टी लेवल रहेगा एग्जाम में। सिटीज ऑफ एग्जामिनेशन भी जो है यहाँ पर टीयर वन एग्जाम के लिए बता दिए हैं। तो यहाँ पर सेंटर जो है आंध्र प्रदेश, आसाम, बिहार, चंडीगढ़, दिल्ली, कर्नाटक, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, rajasthan, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। ठीक है, बहुत सारे कैंडिडेट जो कि rajasthan के भी हैं, हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उत्तर प्रदेश के भी हैं और चंडीगढ़ और मध्य प्रदेश के। तो बिल्कुल यहाँ पर सेंटर है आपके। उत्तर प्रदेश में जो है प्रयागराज, इलाहाबाद जो है वो सेंटर रहेगा, अजमेर rajasthan में रहेगा और rajasthan में अजमेर रहेगा, मध्य प्रदेश भोपाल और चंडीगढ़, विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो यहाँ पर जो है सेंटर रहेगा, तो आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग जो है सेंटर फिल करिएगा। बाकी जो है complete इंफॉर्मेशन के लिए आप लोगों के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर कर दिया जाएगा, ताकि आप लोग आराम से जो है कैसे apply करना है, कैसे नोटिफिकेशन देखना है, सारी चीज़ें जो है दोबारा से देख सकें, एग्जाम पैटर्न देख सकें। syllabus भी जो है CBSE की तरफ से डाल दिया गया है। Medium of question and exam जो पेपर्स रहेगा वो आपका बायलिंगुअल लैंग्वेज रहेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जैसे ही vacancy और भी जारी होती हैं किसी भी राज्य की, बिल्कुल आप लोगों को समय पर जो है वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। यदि पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। Thank you.